नमस्कार, आप देख रही हैं next9political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। pappu yadav इस वक्त बिहार की राजनीति में सबसे ज्यादा चर्चाओं में रहने वाला नाम है। एक बार फिर से जिस तरीके से बिहार की राजनीति में pappu yadav बनाम laluyadav की लड़ाई जो छिड़ गई है, इसी बीच अब कांग्रेस pappu yadav के खिलाफ कड़ा फैसला लेने जा रही है। pappu yadav के खिलाफ कांग्रेस चुनाव आयोग का रुख भी कर सकती है। दरअसल जिस तरीके से कांग्रेस ने उन्हें चेताया था कि आप अपना नामांकन वापस लें और बीमा भारती का समर्थन करें, pappu yadav ने कल आखिरी दिन था और नामांकन वापस नहीं लिया। इस पर कांग्रेस की तरफ से अब बड़ी बात सामने आ रही है कि कांग्रेस जो है चुनाव आयोग का रुख कर सकती है। दरअसल अब इंडिया गठबंधन की तरफ से बीमा भारती को उम्मीदवार बनाया गया है और इसी बात को लेकर अब सियासी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने pappu yadav पर जो है कार्रवाई की बात कही। उन्होंने कहा कि pappu yadav congress पार्टी के झंडे का उपयोग नहीं कर सकते हैं। अगर वो ऐसा करते हैं तो हम लोग जो है निर्वाचन आयोग को पत्र लिखेंगे। वहीं कांग्रेस प्रवक्ता राजेश राठौर ने कहा कि pappu yadav के नॉमिनेशन के दिन से ही मैं कह रहा हूं कि वह पार्टी के सदस्य नहीं है। यह बयान मैं उसी दिन लिखित और मौखिक दोनों रूप से जारी किया था। राजेश राठौर ने आगे कहा कि pappu yadav ने कांग्रेस में अपनी पार्टी का विलय जरूर किया, लेकिन वह सीट हमारे कांग्रेस के जो है कोटे में नहीं आया और जैसे कि औरंगाबाद में मेरे कोटे में नहीं गया तो निखिल बाबू चुनाव में वंचित रह गए और इसीलिए pappu yadav अगर कांग्रेस से प्राथमिक सदस्य के लिए होती तो कांग्रेस पार्टी उन्हें पार्टी से बाहर करती और अब जब वह पार्टी के सदस्य है ही नहीं तो फिर किस आधार पर उनको पार्टी से बाहर किया जाएगा। बताते चलें कि अंत में कांग्रेस प्रवक्ता राजेश राठौर ने कहा कि हमारी उम्मीदवार इंडिया गठबंधन की उम्मीदवार बीमा भारती है, वह वही कांग्रेस पार्टी के समर्पित उम्मीदवार है। फिलहाल जिस तरीके से कांग्रेस की प्रतिक्रिया आ रही है कि कहीं ना कहीं अगर चुनाव प्रचार के दौरान कांग्रेस पार्टी के नाम पर pappu yadav अपना प्रचार प्रसार करते हैं तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी चुनाव आयोग का रुख कर सकती है और pappu yadav के खिलाफ कुछ कड़े फैसले लिए जा सकते हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।